नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज आपके लिए एक नया नोटिफिकेशन लेकर आया हूं, जिसके अंदर वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट में नई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, वाटर सप्लाई की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का नया अपडेट आ चुका है। तो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कैसे आपने अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी और ऑफिशियल वेबसाइट भी बताऊंगा। सो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। इसी तरह से चाहते हैं आप हर एक रिक्रूटमेंट और नोटिफिकेशन का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ के साथ बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हर एक नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहे और आप समय रहते उसको अप्लाई भी कर पाओ। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के अलावा और कई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो हैं वो आ चुके हैं, जिसको मैंने अपनी वेबसाइट जो कि W W W dot Kluri dot com है उसको अपडेट कर दिया है और उसके अंदर आप जाके चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। उसके अंदर सिर्फ आपको वेबसाइट पे विजिट करना है, उसमें आपको फुल डिटेल जैसे कि अप्लाई करना, ऑफिशियल नोटिफिकेशन, एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन, हर एक चीज़ मेंशन की हुई है। आप जाके चेक करके जल्दी से अप्लाई कर लीजिए। आपको कोई भी डाउट हो आप हमें कमेंट कीजिएगा। तो चलिए अभी मैं आपको ले चलता हूँ डिटेल्स के अंदर, बताता हूँ वाटर सप्लाई का जो नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। तो ये सबसे पहले जो है नोटिफिकेशन है, इसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, तो इसके लिए आपको सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है, वो भी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके। तो इसके लिए आपको क्या करना है, दो स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले आपको लिंक इसी वीडियो, इसी जो है पोस्ट की डिस्क्रिप्शन में लास्ट में मिल जाएगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे डाइवर्ट कर दिया जाएगा। वहाँ पे जाके आपको फर्स्ट स्टेप जो करना है वो है आपका रजिस्ट्रेशन। आपने जैसे ही रजिस्ट्रेशन करना है उसके बाद आपने क्या करना है, रजिस्ट्रेशन में अपनी पर्सनल डिटेल जैसे कि आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी फिल करके यूज़र नेम पासवर्ड जनरेट कर लेना है। और जो सेकंड स्टेप है आपका वो आपने क्या करना है, लॉगिन करना है इसके अंदर। तो लॉगिन जैसे ही आप कर लेंगे आपकी पर्सनल डिटेल मांगी जाएगी, जैसे कि आपका नाम, आपका एड्रेस, आपका क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस और डिटेल मांगी जाएगी जो कि आपको फिल कर देना है। डेट ऑफ बर्थ और बाकी डिटेल आपको एज पर आपके सर्टिफिकेट ही फिल करने हैं। और लास्ट में आपको अपनी बाकी की डिटेल फिल करके उस एप्लीकेशन को वहीं पे सबमिट कर देना होगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन सबमिट करेंगे आपको एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, वो आपने संभाल के अपने पास प्रिंट आउट के रूप में रख लेना है। तो ऐसे आप लॉगिन करके अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें आपकी सैलरी कितनी रहने वाली है। तो इसमें आपकी जो सैलरी है वो रहेगी इसके अंदर आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ आपको इसके अंदर सैलरी जो है वो दी जाएगी, जो कि एज अ इनिशियल पे होती है, बाद में आपका इंक्रीमेंट लगता रहता है। तो आपकी काफ़ी अच्छी सैलरी इस पोस्ट के अंदर होने वाली है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। इसके अंदर टू स्टेप सिलेक्शन प्रोसीजर है। फर्स्ट स्टेप आपका है जो कि एग्ज़ाम होगा, आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, और सेकंड आपकी फाइनल इंटरव्यू। जो भी रिटन एग्ज़ाम में क्वालिफाई होंगे वो रिटर्न एग्जाम के लिए आगे, सॉरी इंटरव्यू के लिए आगे चले जाएंगे और इंटरव्यू में ही आपकी फाइनल सिलेक्शन होने वाली है। उसके बाद आपके दो और राउंड हो सकते हैं जिसमें आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो सकती है और बाकी डिटेल आपके सर्टिफिकेट मांगे जा सकते हैं। सो आपने वो वहाँ पे सबमिट करने हैं, आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। अब हम बात करते हैं एज लिमिट की। तो एज लिमिट अगर आप मिनिमम एटीन ईयर हैं, मैक्सिमम थर्टी सेवन ईयर है और इसके अंदर आपको जो है एज रिलैक्सेशन भी दी जाएगी। अगर आपकी एज इतनी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आपको आप एलिजिबल हैं इसके लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन नेम, तो वो रहेगा पीसीएस, मतलब पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो है वाटर डिपार्टमेंट में आउट कर दिया गया है। अब इसमें बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। तो इसके अंदर आपको S S C, S T, O B C candidate है तो five hundred rupees application fee है, six hundred twenty five exam fee है। उसके बाद अदर कैटेगरी की बात करें तो five hundred application fee and twenty five hundred exam fee आपको पे करनी पड़ेगी। नेक्स्ट है जी फिजिकल हैंडीकैप, इसके अंदर फाइव हंड्रेड फ़ी है और ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपको एग्जाम फ़ी पे करनी होगी। एक्स सर्विसमैन को फाइव हंड्रेड रुपीज़ और पेमेंट मोड जो रहेगा वो ऑफलाइन आपने चालान के थ्रू पे करना है, जो कि एस बी आई बैंक को पे करना है। जिस, जिसके अगेंस्ट करना है वो आपको डिटेल उन्होंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दी हुई है। Total of number of post की बात करें तो छह सौ बारह पोस्टों से ज़्यादा पोस्ट जो है आउट कर दी गई हैं। दो अलग अलग नोटिफिकेशन है, मैं आपको दोनों का ही लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए आगे हम चलते हैं इसके अंदर इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो इंपॉर्टेंट डेट ऑलरेडी अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं अब अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसके अंदर लास्ट डेट अप्लाई करने की है नाइन्थ अप्रैल two thousand twenty one, मतलब लास्ट डेट तक आपने वेट नहीं करना है। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप जल्दी से जाके अभी अप्लाई कर लीजिए ताकि बाद में आपको कोई भी जो है दिक्कत परेशानी ना आए। फिर भी आपको कुछ परेशानी आती है, आपको समझ नहीं आता है, आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं पोस्ट नेम की। तो इसके अंदर जूनियर इंजीनियर की जो पोस्ट है वो आउट कर दी गई है। ये जो पोस्ट हैं छह सौ बारह प्लस पोस्ट हैं, जो अलग अलग नोटिफिकेशन है वो मैं आपको बता दूंगा, जल्दी से जाके चेक करके अप्लाई कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके अंदर क्वालिफिकेशन की। तो अगर आपने थ्री ईयर डिप्लोमा किया हुआ है जो कि जूनियर इंजीनियर के लिए सिविल इंजीनियरिंग में और टेक्निकल एजुकेशन बोर्ड से या किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटीज़ या इंस्टीट्यूट से, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर एक टर्म एंड कंडीशन है, अगर कोई हायर क्वालिफिकेशन वाला डिग्री या मास्टर डिग्री वाले अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी एलिजिबल है, लेकिन उनके लिए जो है बेसिक क्वालिफिकेशन जो रहेगी वो डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में रहेगा। मतलब अगर आपने डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगर आपने मैट्रिक जो है पंजाबी लैंग्वेज के साथ की हुई है तो वो कंपलसरी है, वो आप चेक करके अप्लाई कीजिएगा। अगर आपने इलेक्टिव सब्जेक्ट रख के भी पंजाबी क्लियर की है या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से जो पंजाबी का अलग से पेपर होता है, अगर आपने वो क्लियर किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं।
तो इसके लिए नेक्स्ट हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट लिंक्स की। तो अप्लाई ऑनलाइन करना यहाँ से आपने क्लिक करना है। इसी लिंक से आप ऑफिशियल वेबसाइट पे डाइवर्ट हो जाएंगे और वहाँ पे जाके जो स्टेप मैंने आपको बताए हैं वही फॉलो करके आपने यहाँ से अप्लाई कर लेना है। और सिंपली आपको फर्स्ट स्टेप रजिस्ट्रेशन ही करना होगा, आप डायरेक्ट इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं नोटिफिकेशन की। तो दोनों नोटिफिकेशन जैसे मैंने आपसे कहा था, दो नोटिफिकेशन है, यहाँ पे क्लिक करके आप दोनों नोटिफिकेशन डाउनलोड करके चेक कर लीजिएगा, दोनों ही जूनियर इंजीनियर सिविल के ही हैं। और नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके अंदर लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स के लिए आप इस लिंक पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपने स्टडी मटेरियल डाउनलोड करना है तो यहाँ पे क्लिक करके आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थे आज का नोटिफिकेशन। तो मैं आपको आपके लिए नए नए नोटिफिकेशन लेके आता ही रहता हूँ जो कि ऑल इंडिया कैंडिडेट्स के लिए होते हैं, एलिजिबल भी हैं कैंडिडेट्स जो ऑल इंडिया के लिए हैं, किसी डेडिकेटेड सिटी या डेडिकेटेड एरिया के लिए नहीं लाता हूँ। तो आप हमारे चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। हमारी वेबसाइट जो कि W W W dot Clury dot com, उस पर जाके चेक कर लीजिएगा, अलग अलग रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट होते रहते हैं, एरिया वाइज स्टेट सेंटर सभी तरह के अपडेट आपके लिए लेकर आते ही रहते हैं। सो जल्दी से जाके चेक कर लीजिए और हमारी वेबसाइट पे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको नोटिफिकेशन आपकी ईमेल आईडी पे मिल जाया करेंगे। तो ये थे आज के नोटिफिकेशन। अब मैं आपको मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।